नमस्कार, आप देख रहे हैं आपका अपना मोक्ष चैनल, जहां पर मैं प्रिया पांडे धर्म कर्म से जुड़ी वीडियो में आपका स्वागत करती हूं। आज की खास वीडियो होने वाली है शिवलिंग को लेकर। आप सभी के मन में भी ये सवाल उठा होगा कि शिवलिंग के ऊपर जो जल हम चढ़ाते हैं उसे पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए, और क्या उसे पीना शुभ होता है या फिर अशुभ होता है। काफी सारी बातें जो हैं हम भक्तों के मन में चलती ही रहती है। तो आज उन्हीं सब बातों पर से आपके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए मैंने ये खास मुद्दे पर वीडियो बनाया है। चलिए आपको बताते हैं कि क्या चीज सही है और क्या शुभ है और क्या अशुभ है। वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करूंगी, चलिए आपको छोटी सी जानकारी जल्दी से देती हूँ। तो जानकारी यह है कि शिवलिंग पर जल चढ़ाने का काफी ज्यादा महत्व जो है वो हिंदू धर्म में बताया गया है, जिसे आप भी अच्छे से जानते हैं। दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि जो जातक सच्चे मन से शिवलिंग की पूजा करता है और जल चढ़ाता है, bhagwan shiv उसकी मनोकामना बहुत जल्द पूरी करते हैं। ऐसे में इस जल को आप प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं। जी हाँ, यदि आप शिवलिंग पर जल चढ़ा रहे हैं तो आप इस जल को प्रसाद के रूप में ग्रहण कर सकते हैं। ऐसा करना बहुत ज्यादा शुभ माना गया है शास्त्रों में, ये कोई अशुभ बात नहीं है। शिवलिंग का जल पीने से आपके सभी रोग आपसे दूर हो जाएंगे, सभी रोगों से आपको मुक्ति मिलती है, इसलिए आप उस जल को पी सकते हैं। साथ ही साथ आपको इस जल को पीने से मानसिक रूप से सुकून भी मिलता है और तनाव भी काफी हद तक दूर होता है। आपको बताते चलूं कि आपके जीवन की नकारात्मक ऊर्जा जो है वो भी नष्ट हो जाती है यदि आप शिवलिंग पर चढ़ाए हुए जल को पीते हैं तो एक प्रसाद के रूप में उसे ग्रहण कीजिए, आपके जीवन में उसके काफी सकारात्मक फल आपको नजर आएंगे। यदि आपको आ, हमारे द्वारा दी गई शिवलिंग पर चढ़ाने वाले जल से जुड़ी ये जानकारी अच्छी लगी हो या इसके अलावा आपको भी लगता है कि और भी कुछ ऐसी चीजें हैं जो मुझसे छूट गई हैं, आप उन्हें अपनी राय को जो है, अपनी बातों को जो है हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर मुझे और हमारे दर्शकों को तमाम जानकारियां दे सकते हैं। और अगर आपके मन में इससे जुड़े और भी कोई सवाल है तो आप हमारे चैनल के कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे सवाल कीजिए, हम आपको उन सभी सवालों के जवाब जरूर देंगे। तो फिलहाल के लिए दीजिए मुझे इजाजत, फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में कुछ नए अपडेट्स के साथ।